श्री वासुदेव रति केली, श्री वासुदेव रति केली कथा समेतम। ये जो कथाएं हैं, श्री यानी श्री का दो अर्थ आता है, श्रयते हरि इति श्री, श्रयते हरिणाम इति श्री। श्रयते हरि एक है कि राधा रानी जो रात दिन भगवान श्री हरि को याद करती हैं, जो अपना सर्वस्व जिन्होंने श्री हरि के चरणों में समर्पित कर दिया हो, सर्वतो भावेन उनका प्राण जीवन धन जो कुछ है वो केवल श्री हरि हैं। ऐसी जो राधा रानी है जो निरंतर अपने प्रियतम पर ही आश्रित हैं, वो है श्री। तो ये कथा क्या है, कहते हैं श्री वासुदेव। श्री वासुदेव दो अर्थ है, श्री वासुदेव, श्री यानी राधा, एक अर्थ हुआ श्रयते हरिम। दूसरा अर्थ क्या, श्रयते हरिणाम, कि जिसका तात्पर्य है कि जिन राधा रानी के चरणों के आश्रित होकर के श्री हरि रहते हैं, रसिक चूड़ामणि, रसिक शेखर, ये स्वयं राधा रानी के श्री जी के, हम लोग वृंदावन में श्री जी कहते हैं, श्री जी के चरण प्रांत में जो आसक्त चूड़ामणि बनकर के उनके चरणों के आसपास ही घूमते रहते हैं, श्री जी के चरणों में जो विराजते हैं, उतना ही नहीं है, जो श्री जी को जो प्रेम करते हैं उन सखियों के चरणों में भी जो लौट जाते हैं। दूर से देखो, कहीं से भी देखो, वो श्री जी के पास आसपास घूमते रहते हैं। वृंदावन में ऐसे जो श्रयते हरिणाम, कि जो श्री जी के चरणों में विलुंठित होते रहते हैं। देखियो दूरियो वह कुंज कुटीर में बैठो बैठत पलोटत राधिका पायन, ऐसे जो कृष्ण है वो भी श्री ही है। तो श्रयते हरिम श्रयते हरिणाम, वो जो राधा रानी है जो हरि के द्वारा जो आराधित है, और वो जो राधा रानी है जो हरि की आराधना करती हैं, ऐसी राधा रानी और वासुदेव। वासुदेव नाम क्यों लिया यहाँ पर, श्याम सुंदर या और ने कोई नाम नहीं लिया, क्यों? क्योंकि वासुदेव का अर्थ है जो सबके अंतर्यामी हृदय में रहते हैं। कहने का अर्थ है कि जो राधा रानी के हृदय में तो है ही है, राधा रानी की जो ये सखियां हैं वो राधा रानी के काय विस्तार ही हैं, उन सखियों के भी हृदय में जो रहते हैं अंतर्यामी रूप में, जो सभी हमारे जैसे हम भक्तों के भी हृदय के रूप में, हृदय के अंदर जो अंतर्यामी रूप में रहते हैं, उनको कहते हैं वासुदेव। तो कहते हैं वो वासुदेव जो राधा रानी के हृदय की बात जानते हैं, जो सखियों के हृदय की बात जानते हैं, और ये सखियां जो हैं इनको ये रस का आस्वादन करना है, इस महारस का आस्वादन करना है, इसलिए सबके हृदय में बैठे जो ये बात जानते हैं, ऐसे वासुदेव और ऐसे श्री जी, इन दोनों की ये कथा है। तो यहाँ नाम लिया श्री वासुदेव रति केली कथा समेतम। पहले श्री यूज कर दिया, श्री जी कह दिया, क्योंकि आज हमने शुरुआत वहीं से की थी, जो रामानंद राय ने भी कहा कि जब तक श्री राधा रानी का दास्य स्वीकार नहीं करते, जब तक उनकी कृपा करुणा नहीं मिलती, तब तक इस रस का अधिकार नहीं प्राप्त हो सकता। जब तक रजरानी की कृपा नहीं होती, उसको पाने के लिए करना क्या है? उसको पाने के लिए युगल नाम का जाप करना चाहिए बहुत। तो रसिकों और रसिकों की वाणी का आश्रय लेना चाहिए, जो हम लोग ले रहे हैं हम लोग अभी। तो ये जो राधा रानी का कृपा पाना है तो रसिकों की वाणी का आश्रय, श्रीधाम में वास, युगल नाम का जप, निरंतर जप, युगल नाम का जप और सत्संग, ये करते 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 धीरे धीरे चित्त रूपी घर चित्त सद्म पवित्र हो जाएगा और उसमें राधा माधव प्रकट हो जाएंगे, तब इस रस का आस्वादन कर पाएंगे। अगर हम ये नहीं करते हैं, वृंदावन सत्संग, रजरानी का सेवन, रसिकों की वाणी का आश्रय, राधा रानी का युगल नाम और युगल नाम का जाप, यदि हम ये नहीं करेंगे, ये अगर हमारी भूमिका नहीं होगी, तो इस भूमिका के अभाव में ये रस ये पचेगा नहीं। ये सर्वोत्कृष्ट तत्व है और सर्वोत्कृष्ट रस है। तो अगर ये नहीं हुआ कि राधा रानी की कृपा नहीं है, तो ये रस पचने वाला नहीं है। इसलिए इस रस में अगर किसी को आगे बढ़ना है तो युगल नाम, युगल नाम, युगल नाम केवलम।